Audio Jungle. Audio Jungle.
रहीम। स्टूडेंट्स, आज हम देखेंगे अपना चैप्टर नंबर वन का, 9th class के चैप्टर नंबर वन का लेक्चर नंबर टू जो हमारे पास है। इसका हमारे पास टॉपिक है जी relationship of biology with other sciences, कि जो Biology है इसका दूसरी ब्रांचेस के साथ जो है वो क्या ताल्लुक है, इसका इसके साथ रिलेशन क्या है। तो सबसे पहले अगर हम देखें, कॉमन सी एग्जांपल है जी हमारे पास साइंस के हवाले से हम देखते हैं तो उसमें जस्ट ही हम जो बात करते हैं इंटरडिसिप्लिनरी Sciences की बात करते हैं। तो इसमें जब भी हम देखें साइंस की जितनी भी ब्रांचेस हैं, चाहे वो फिज़िक्स है, केमिस्ट्री है, बायो है, जितनी भी ब्रांचेस हैं, चाहे वो फिज़िकल में आ रही है या चाहे जो है वो बायोलॉजिकल Sciences में आ रही है, इसका दूसरी ब्रांच के साथ कोई ना कोई जो किसी ना किसी जगह पर कोई ना कोई जो है वो ताल्लुक लाजमी होगा। अगर हम Biology के हवाले से बात करें तो Biology के में जब भी हम देखते हैं तो उसमें किसी न किसी टॉपिक को हम देखें उसका जो है वो दूसरी ब्रांच के साथ हमें लिविंग ऑर्गेनिजम्स में अगर हम बात करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलती हैं, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन जो होते हैं हमें दूसरी ब्रांच के साथ भी जो है वो कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन लाजमी प्रोवाइड कर देती हैं। इसमें हम देखें फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पर देखते हैं, जैसे ह्यूमंस, उसमें ह्यूमंस के तौर पर बात कर लेते हैं, हम चलते हैं, लॉ ऑफ मोशन है, तो हम जब चलते हैं तो हम अपने पाँव को जो है वो ज़मीन के साथ जो है ज़मीन को पीछे की जानिब और ज़मीन जो है अमल का रद्द-अमल जो है, इस चीज़ को हम देखते हैं कि हम अपने पाँव को बड़ी ज़ोर से जो है वो ज़मीन से मिलाकर उसे ज़मीन को पीछे की तरफ धकेल हैं, जबकि ज़मीन जो है वो उसका रिएक्शन करते हुए हमें आगे की तरफ भेजना शुरू कर देती है। तो ये एक इसका रिलेशन जो हमें ये सब बातें जो हैं हम किस तरह से चलते हैं, हम इन सब बातों का जो इल्म है हमें किसी न किसी साइंस की ही ब्रांच में मिल जाता है। तो अगर हम देखें इसकी डेफिनेशन के हवाले से तो मैं कहता जी every branch of science has relationship with all other branches, कि हर ब्रांच का साइंस की किसी दूसरी ब्रांच के साथ कहीं ना कहीं पर जाओ कोई ना कोई इसका ताल्लुक, कोई ना कोई लिंक लाजमी इसका होगा। अगर हम देखते हैं बिल बात, जैसे भी मैंने एग्जांपल दिया आपको मूवमेंट इन एनिमल्स की बात करें तो हम इसमें देखते हैं लॉ ऑफ मोशन। तो मूवमेंट इन एनिमल्स हम जब बात करते हैं एनिमल्स में हम लोग जो है बायोलॉजिकल Sciences की बात करते हैं, लेकिन जब लॉ ऑफ मोशंस की बात करें तो हम लोग जो है इसमें फिजिक्स की बात कर रहे होते हैं। इसी तरह से हम लोग जो है मुख्तलिफ ब्रांचेस को दूसरी ब्रांचेस के साथ रिलेट करते हैं। तो इस हमारे आज के टॉपिक में भी हम यही चीज़ देखेंगे कि हमारा आज की जो टॉपिक है इसमें किस ब्रांच का किसके साथ किस तरह से ताल्लुक क्या है, उसका रिलेशन किस तरह से कायम हुआ है। तो उसमें सबसे पहले हम देखें तो हमारे पास मुख्तलिफ ब्रांचेज हैं। केमिस्ट्री का जो भी है वो बायोकेमिस्ट्री के हिसाब से इसमें एग्जांपल आपके पास जो है फोटोसिंथेसिस और रेस्पिरेशन की कॉमनली यूज़ की जाती है। इसके अलावा जो जियोग्राफी है, जियोग्राफी में हम लोग देखते हैं बायो के साथ देख रहे हैं, इस वजह से हम बायोजियोग्राफी का नाम देंगे। तो उसमें डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ऑर्गेनिजम्स की हम बात करते हैं कि ऑर्गेनिज्म को किस किस जगह पर किस किस बुनियाद पर जो है वो कैसे जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किए गए हैं। इन सभी के हवाले से मुख्तलिफ ब्रांचेज हैं जो आपके सामने बायोकेमिस्ट्री है, बायोफिजिक्स है, ये बायोजियोग्राफी है, फिर इसके अलावा से बायोमेट्री है, बायोइकोनॉमिक्स है, ये सभी जो है वो इंटरडिसिप्लिनरी Sciences या Relationship of Biology जो है, ये Biology का केमिस्ट्री के साथ भी रिलेशन आ रहा है, Biology का जियोग्राफी के साथ भी आ रहा है, बायो का जो फिजिक्स के साथ भी आ रहा है, बायो का बायो मैथमेटिक्स के साथ भी रिलेशन आ रहा है। इसके अलावा इकोनॉमिक्स के साथ भी जो है वो Biology का कहीं ना कहीं पर जो हमें फ़ायदा या इसका जो लिंक मिल रहा है। अब हम बात करते हैं बायोफिजिक्स के हवाले से। तो बायोफिजिक्स में हम देखते हैं कि जी फिजिक्स के कवानीन को हम लोग जो है बायोलॉजिकल फिनोमिनस के साथ देखते हैं कि इसका जो है हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी के ऊपर किस तरह से काम क्या है, किस तरह से काम क्या कर रही है। इसमें हम देखिए कॉमन एग्जांपल की हम बात करें तो उसमें फिजिक्स में हम लोग देखते हैं लीवर को। एक तरफ से हम फिजिक्स के कवानीन में देखें तो लीवर की हम बात करते हैं, जबकि दूसरी तरफ से देखें तो वहाँ पर लिम्स ऑफ एनिमल्स, लिम्स में हम बात करें अपने हाथों की बात करें जो हमें वेट उठाने में मदद देते हैं। इसमें एक डायग्राम्स की मदद से हम देखते हैं कि डायग्राम जो हमारे पास है, यहाँ पर एक वेट है। अब इस वेट को हमने उठाना है, हम ये इसके इस साइड के ऊपर हल्की सी फोर्स लगाकर इस वेट को हम लोग जब उठा देते हैं, जिससे ये चीज़ हमारी जो है वो उठना शुरू हो जाती है। हम इस वेट को बआसानी तौर पर जो है वो उठा के कहीं दूर ले जा सकते हैं। तो पहले भी ये काम होता है। यही चीज़ अगर हम देखें अपने ऊपर, इसी रूल को अगर हम अपने पर अप्लाई करें तो हम देखते हैं हम अपने बाजुओं को, जो हमारा एक बाजू है उसका जो शोल्डर है वो एक तरफ से जुड़ा हुआ है, हमारी दूसरी जॉइंट्स के साथ जुड़ा हुआ है, जबकि उसका एक हाथ जो है वो खाली है। अब उस हाथ में हम वेट उठा लेते हैं और आसानी तौर पर जो है वो हमारे शोल्डर इस चीज़ को ग्रिप देते हुए, हमारा हाथ इसी को ग्रिप देते हुए काम कर रहा है। अभी यहाँ पर अगर हम बात करें ग्रेविटेशनल फोर्स की, तो हमारा हाथ जो है उस वेट को या उस एनवेलप को जो हमने चीज़ उठाई हुई है हाथ से, उसको ऊपर की जानिब उठा रहा है, जबकि ज़मीन जो है इस ग्रेविटेशनल फोर्स की मदद से उस चीज़ को नीचे की तरफ लेकर चल रही है। और दोनों चीज़ें जितनी ज़मीन ग्रेविटेशनल फोर्स इसके ऊपर लगा रही है, उतनी ही ह्यूमन बॉडी अपने हाथ से इसी चीज़ को ऊपर की जानिब खींच रहा है। इस तरह से होगा क्या कि दोनों की दोनों जो फोर्सेज होंगी एक दूसरे से टकराने की वजह से आपको रिजल्ट इसमें मिलेगा जीरो, जिस वजह से आपका वेट जो आपने उठाया होगा वो बहुत ही आपको जो है वो उसका इतना इफेक्ट नहीं होगा, वो बआसानी तौर पर हम ले जाएंगे। हाँ, बिलफर्ज अगर कोई चीज़ वजनी हो और हम उसे उठाने की कोशिश करें, ग्रेविटेशनल फोर्स भी उसके ऊपर एक्ट करेगी, जिस वजह से हमें ज़्यादा उसके ऊपर फोर्स लगाने की जरूरत पड़ेगी। तो इस वजह से हमें जो है वो अगर हम नहीं उठा सकते, इसमें दैट एक तो हमारा लोड ज़्यादा है और दूसरा जो हमारे पास जो है उसकी हमें फोर्स ज़्यादा लगाना पड़ेगी, एफर्ट की ज़्यादा ज़रूरत होगी। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं बायोकेमिस्ट्री के हवाले से बात करते हैं। ये भी एक बायो की जो है वो रिलेशन है, केमिस्ट्री के साथ इसका कैसा रिलेशन है। तो उसमें अगर हम बात करें केमिस्ट्री के कवानीन के हवाले से, तो उसमें कहता है जी इसमें it deals with the study of chemistry of different compounds and process occurring in living organism कि एक ज़िंदा जानदार में ऑर्गेनिजम्स में मुख्तलिफ़ किस्म के जो कंपाउंड्स हैं, उनकी केमिस्ट्री क्या है, वो बन किस तरह से, उनका प्रोसेस क्या है, ये सभी इन तमाम पहलुओं को हम लोग जो है इस बायोकेमिस्ट्री में देखते हैं कि ऑर्गेनिज्म में कौन कौन से रिएक्शन जो है वो किस किस तरह से हो रहे हैं। इसमें जो मेजर एग्जांपल आपके सामने दी जाती है, वो हमारे पास मेटाबॉलिज्म फोटोसिंथेसिस और रेस्पिरेशन की बात की जाती है। तो फोटोसिंथेसिस भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में होने वाला अमल है, जबकि रेस्पिरेशन भी एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में होने वाला एक जो है वो अमल है। अब इसका देखें कि होता है क्या है इसके हवाले से कि आपके सामने कॉमन से एग्जांपल है जी फोटोसिंथेसिस के देखें तो कार्बन डाइऑक्साइड है, वाटर है, ये दोनों मिलते हैं और जो है वो as by product oxygen release होती है। इसके साथ साथ जो है आपके पास वो ऑक्सी ग्लूकोज बनना शुरू हो जाती है। लेकिन अगर हम बात करें रेस्पिरेशन, ये अमल जो है वो एक ज़िंदा जानदार में हो रहा है, प्लांट्स में एक ऑर्गेनिज्म है। इसी तरह हम देखें अगर हम बात करें इस केस में आपके पास रेस्पिरेशन है तो उसमें ऑक्सीजन, यही ऑक्सीजन मिल रही है और ये ग्लूकोज मिल रही है, इनका रिएक्शन होगा और इसके साथ जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर प्रोड्यूस होना शुरू होंगे। इसके साथ जो है वो एनर्जी भी प्रोड्यूस होगी। अब ये एनर्जी का जो लिंक है इंशाल्लाह हम इसे सेवन चैप्टर में बायो एनर्जेटिक्स हमारा चैप्टर होगा, उसमें हम इसे देखेंगे। उसमें टॉपिक जो हमारा होगा रेस्पिरेशन के हवाले से, उसमें मज़ीद इसके मैकेनिज्म को भी देखेंगे कि एनर्जी जो है ग्लूकोज के टूटने से एनर्जी जो है वो किस तरह से यहाँ पर बन रही है। ये हमारा मुकम्मल हुआ बायोकेमिस्ट्री वाला टॉपिक। आगे हम बात करना है बायोमैथमेटिक्स की बात करते हैं या बायोमेट्री की बात करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है बायोमेट्री के हवाले से देखें तो उसमें कहते हैं हम क्या करते हैं, बायोलॉजिकल प्रोसेस को मैथमेटिकल टेक्निक्स और टूल्स की मदद से हम सोल्व कर रहे होते हैं। मसले के एग्जांपल की हम बात करते हैं तो आपने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए, उस एक्सपेरिमेंट में पहली बार आपको उसका जो रिजल्ट मिला वो मिला टू, फिर आपको मिला उसका रिजल्ट आपने किया फिर मिला 2.5, देन आपने किया फिर आपको मिला जी 5, फिर आपने एक्सपेरिमेंट किया उसका मिला आपको जी 1.2 मिला, 1.5 मिला। इस तरह से आपने ये चीज़ को देखा और देखने के बाद आया कि कोई शख्स आपसे पूछता है जी भाई आपने ये प्रैक्टिकली एक्सपेरिमेंट किया, अब आप इसका हमें जो है वो रिजल्ट बताएं, एग्जैक्ट रिजल्ट आया क्या, क्या ये रिजल्ट जो है वो पॉजिटिविटी की तरफ जा रहा है या ये नेगेटिविटी की तरफ जा रहा है। तो हम इसका कहेंगे इसकी मीन निकालेंगे। तो मीन के लिए हम क्या करते हैं, सभी जो ऑब्जर्वेशंस हैं जो हमने ऑब्जर्व किया, जो एक्सपेरिमेंट्स किए, एक्सपेरिमेंट्स के नताइज को, उसके रिजल्ट्स को हम जो कलेक्ट करेंगे, वो सम अप करेंगे और नंबर ऑफ एक्सपेरिमेंट्स, जितनी बार हमने एक्सपेरिमेंट को रिपीट किया, पहली बार हमने रिपीट किया उसका रिजल्ट आया जी टू, फिर हमने रिपीट किया उसका रिजल्ट आया फोर, फिर हमने रिपीट किया उसका रिजल्ट आया फाइव, कोई भी आपके पास वैल्यूज ले सकते हैं आप इसे। फिर जब आपने एक्सपेरिमेंट को मुकम्मल कर लिया, five time, seven time, eight time, जितनी बार भी किया, आपने नंबर ऑफ एक्सपेरिमेंट्स के ऊपर उसको डिवाइड करेंगे तो आपको उसका रिजल्ट जो मिलेगा आप वो बता देंगे जी आया कि इस एक्सपेरिमेंट का हमारे पास ये रिजल्ट आ चुका है।
तो ये सारा अमल जो होगा, आप इसे मल्टीप्लाई किया, आपने इसे जो है वो प्लस किया, आपने डिवाइड किया, ये सारा का सारा जो है आपको मैथमेटिक्स की मदद से सारा पता चल रहा है। तो ये हमें मैथ के साथ भी बायो कोरिलेशन मिल गया, जिसकी बना के ऊपर हम लोग जो है अपने मुख्तलिफ एक्सपेरिमेंट्स के रिजल्ट को बआसानी तौर पर जो मिल रहे हैं। इसमें एग्जांपल की बात करें तो कहता है जी to analyse the data gathering after experimental work, जैसे मैंने पहले आपको एग्जांपल दी, समझाया कि जी हम एक्सपेरिमेंट करेंगे, उसके रिजल्ट को जो है डाटा को हम कलेक्ट करेंगे, उसके बाद हम उसको मैथमेटिकल टूल्स या मैथमेटिकल रूल्स जो है इसको अप्लाई करने के बाद हम ये काम जो है वो सही तरीके से अंजाम दे देंगे। नेक्स्ट हम बात करें बायोजियोग्राफी। बायोजियोग्राफी तीन हिस्सों में नाम तकसीम है ये वाला। पहला हमारे पास है जी बायो, फिर हमारे पास है geo, and then last one is the biography. Bio के पहले हमने पढ़ा bio means that's life, geo means earth जमीन, एंड ग्राफी मींस डिस्ट्रीब्यूशन। तो हम इसको जो है वो मुकम्मल तौर पे कह सकते हैं, अगर हम इसकी डेफिनेशन को उधर तोड़ के तोड़ तोड़ के छोटे छोटे पैचेस में अगर डिवाइड करके करें तो हमारे पास आता है लाइफ, अर्थ, डिस्ट्रीब्यूशन। अब अगर हम इसका जो बा मुहावरा किया, अगर हम इसको थोड़ा सा मजीद कुछ वर्ड्स ऐड करके इसकी थोड़ी सी डेफिनेशन को बनाने की कोशिश करें तो हम ये कहते हैं जी distribution, graphy means distribution, distributions of life on earth, कि जानदारों का, ये लाइफ जानदारों में होती है, लाइफ का जमीन के ऊपर किस किस जगह पर जो है वो इन्हिसार है, किस किस जगह पर जो है वो लाइफ पाई जाती है। Biogeography, distribution of life on the earth या distribution of organisms on the earth, ये हमारे पास जो है बायोजियोग्राफी है। इसके हम बात करें तो इसकी मदद से, बायोजियोग्राफी की मदद से हमें इस बात का इल्म हासिल होता है कि हमारे पास कौन कौन से ऑर्गेनिज्म की अकरेंस कहाँ पर है और distribution of species, living species है वो geographic region of the world कहाँ पर हो चुकी है, यानी कि कौन कौन से ऐसे ऑर्गेनिज्म जो है वो पोलर रीजन में पाए जाते हैं, कौन से जो है वो किसी और रीजन में पाए जाने वाले हैं। इन तमाम के बारे में जो हमें ये मालूमात हासिल होती है वो बायोजियोग्राफी की मदद से हासिल होती है। अगर हम बात करें यही वाला जो बायोजियोग्राफी है, इसका एक बेहतर जो फ़ायदा हमारे लिए है वो ये है कि ये बायोजियोग्राफी हमें अपना उस जियोग्राफिकल रीजन, यानी कि वो जगह जहाँ पर ऑर्गेनिज्म रह रहे हैं वो, और इसके साथ साथ उन ऑर्गेनिज्म का जो वहां पर पाए जाते हैं, इन दोनों के बारे में जो हमें मालूमात देती है। अगर हम बात करते हैं आपके सहरा के हवाले से, तो वहां पर जो हमारे पास जब वो कैमल पाया जाता है, तो कैमल जो है एक सहराई ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, डेजर्ट ऑर्गेनिज्म आता है, इसे सहराई जहाज भी कहा जाता है। तो इस तरह से आपको उस ऑर्गेनिज्म का, अगर हमने कैमल की बात की, अगर हम एप्पल की बात करते हैं ठंडे इलाकों में पाया जाता है, या हम बात करते हैं आपके नारियल कोकोनट के हवाले से, तो ये जो है आपका वहाँ पर साहिल समुद्र पाया जाता है। तो इस तरह से हमें जो है इन ऑर्गेनिजम्स की कैरेक्टर्स का पता चल जाता है कि ये किन किन रीजन में पाए जाते हैं और इनके क्या क्या खसूसियत के, इसके फीचर्स क्या हैं, प्रॉपर्टीज क्या हैं, और इसके साथ हमें इस रीजन का भी पता चल जाता है कि रीजन किस तरह का है और इसमें एनवायरनमेंट कैसा है, इसका वेदर कैसा है। और इस तरह से हमें इसके अलावा दूसरे ऑर्गेनिज्म का भी पता चल जाएगा कि यहाँ पर क्या कोई दूसरा ऑर्गेनिज्म आया कि यहाँ पर रह सकता है, सर्वाइव कर सकता है कि नहीं। ये हमारे पास एक जनरल सी है कि देखें कुछ फिश है, फिश तो पानी में रहती है, इस तरह हमें पानी का एनवायरनमेंट पता चलता है, वो बाहर नहीं रह सकती। मुख्तलिफ हम लोग जो इस तरह से इस चीज़ को देखते होते हैं कि जी हमारे पास इन ऑर्गेनिजम्स का अगर हम देखें पॉइंट्स कि जी कहाँ कहाँ पर रहते हैं, इनका रीजन्स कौन सा है, उस उस रीजन की क्या खसूसियत है और और उस रीजन के साथ साथ इन ऑर्गेनिजम्स की भी क्या क्या खसूसियत हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं, लास्ट हमारा जी बायो इकोनॉमिक्स की बात करते हैं। बायो मीन्स लाइफ है और इकोनॉमिक्स मीन्स हमारे इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू में देख रहे हैं, तो उसमें कहते हैं हम ऑर्गेनिजम्स को, लाइफ को हम इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से देखते हैं। क्या है कि इससे हमें जो हमारी इकोनॉमिक जो है वो उसको कितना फायदा होगा, हमारी मईशत को कितना फायदा होगा। इसमें अगर हम बात करें तो हम लोग जो है अपना किसी भी ऑर्गेनिज्म की या खेत की बात कर लें या किसी भी जो है वो चीज़ की बात कर लें, उसके हमें कॉस्ट वैल्यू जो है उसके प्रॉफिट्स के हम बेचेंगे या उसे जो है सेल करने से जो भी सूरत हाल है इस करने से हमें कितना फ़ायदा हुआ, कितना नुकसान हुआ। लेट्स सपोज आपने कोई खेत लगाया, उसमें आपने चावल खेत है आपके जी, आप उसमें चावल को लगा दिया। चावल लगाने के बाद आपके ऊपर उसके ऊपर जो खर्चा मुकम्मल जो आपकी फसल है उसके ऊपर खर्चा आपका जब वो बीस हज़ार रुपये आया। आपने इसे जब सेल किया, सारे चावलों को इकट्ठा करके जो मुकम्मल किया, आपने उसे सेल किया। सेल करने के बाद जो है आपको उसके जो प्रॉफिट मिला, प्रॉफिट आपको तकरीबन ढाई तीन लाख का मिला प्रॉफिट। तो इट मीन्स दैट ये चीज़ जो है आपकी मईशत को बढ़ा रही है। इस तरह से हम देखें तो ये चीज़ है आपका जो इकोनॉमिकली फ़ायदेमंद है कि नहीं है, आपके किस ऑर्गेनिजम्स के से आपको क्या फ़ायदा हो रहा है, कितना फ़ायदा हो रहा है, कितना लॉस हो रहा है, ये सभी चीज़ें हम लोग जो है बायो इकोनॉमिक्स में इसको देखते हैं। आज के लिए हमारा टॉपिक मुकम्मल हुआ। अगर किसी स्टूडेंट को किसी किस्म का कोई पॉइंट की ना समझ आई हो तो हमारे जो है ईमेल अकाउंट है biocomputerprofessionals के नाम से, इसके अलावा हमारा ट्विटर है, Instagram है और सोशल मीडिया पर हमारा जो Facebook पेज है, आप इन सब पर हमें फॉलो कर सकते हैं। और बाकी अपडेट्स हासिल करने के लिए हमारे इस पेज को, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नई आने वाली अपडेट्स से आप लोग जो है वो आगाह रह सकें। आज के लिए इतना काफ़ी। अल्लाह हाफिज़।